Hello friend, welcome to study ADDA. Study ADDA में आपका स्वागत है। मैं अतुल सिंह। शुरू करेंगे आज का भूगोल पार्ट ग्यारह। तो दोस्तों आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग दिल्ली और कलकत्ता को वाराणसी के रास्ते जोड़ता है? तो दोस्तों ऑप्शन है एन एच टू। तो दोस्तों एक जरूरी बात, एन एच टू जिसे हम अब एन एच नाइनटीन के नाम से जानते हैं, यानी कि वो राजमार्ग जो दिल्ली और कलकत्ता को वाराणसी के रास्ते से जोड़ता है वो एक्चुअल में आज के डेट में है एन एच नाइनटीन, जिसे पहले एन एच टू के नाम से जाना जाता था। तो ऑप्शन में दोस्तों एन एच टू है तो हम एन एच टू को लेकर के चलेंगे, लेकिन ध्यान रखना है कि इसका नाम अब एन एच नाइनटीन हो गया है। दोस्तों ये रास्ता कहाँ कहाँ से होकर के गुजरता है? तो यह दिल्ली, मथुरा, आगरा, कानपुर, वाराणसी, मुगलसराय, बिहार का मोहनिया, बरही और बारा होते हुए कोलकाता को जाता है। तो वह राष्ट्रीय मार्ग जो दिल्ली और कलकत्ता को वाराणसी के रास्ते से जोड़ता है तो वो हो जाएगा एन एच टू, और जो अब हो गया है एन एच नाइनटीन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में रेल के डिब्बे कहाँ बनाए जाते हैं? तो दोस्तों ये बनाए जाते हैं कपूरथला और पेराम्बूर में। जी हाँ दोस्तों, कपूरथला कहाँ पड़ता है? तो ये आपका हो जाएगा पंजाब। और अगर पेराम्बूर की बात करें तो पेराम्बूर हमारा पड़ता है तमिलनाडु में, तमिलनाडु। तो भारत में रेल के डिब्बे कहाँ बनाए जाते हैं? तो कपूरथला और पेराम्बूर। दोस्तों जो इंटीग्रल कोच फैक्ट्री है वो पेराम्बूर में यानी कि तमिलनाडु में, और जबकि जो रेल कोच फैक्ट्री है वो पंजाब के कपूरथला में स्थापित की गई है। तो भारत में रेल के डिब्बे कहाँ बनाए जाते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा कपूरथला तथा पेराम्बूर। नेक्स्ट, भारत के किस नगर में दो रेलवे जोन का मुख्यालय है? तो दोस्तों वो जगह है मुंबई। जी हाँ दोस्तों, मुंबई में दो रेलवे जोन, मध्य मुंबई सीएसटी और पश्चिमी जो कि मुंबई चर्च गेट कहा जाता है, इसका मुख्यालय है। तो भारत के किस नगर में दो रेलवे जोन का मुख्यालय है? तो राइट आंसर हो जाएगा मुंबई। नेक्स्ट, रेल बंधु क्या है या फिर रेल बंधु है? तो दोस्तों जो रेल बंधु है ये राजधानी और शताब्दी जो एक्सप्रेस हैं, दुरंतो एक्सप्रेस, इनमें भारतीय रेल की एक पत्रिका है जो आपके एसी कोच में बैठे जाने वाले व्यक्तियों को फ्री में दिया जाता है। यानी कि रेल बंधु एक ऐसी पत्रिका जो कि राजधानी, शताब्दी एक्सप्रेस, दुरंतो एक्सप्रेस, जितने भी ये वातानुकूलित डिब्बे हैं या एसी डिब्बे हैं, इसमें इनको निःशुल्क बांटा जाता है। और दोस्तों इस जो पत्रिका का उद्देश्य है ये यात्रियों को रेल की सेवा के बारे में जानकारी देना है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट, कोंकण RAILWAY जोड़ती है किसको किसको? तो दोस्तों ये जगह है रोहा और मैंगलोर को। दोस्तों जो कोंकण RAILWAY तट है, कोंकण तट, वो कोंकण तट के सहारे महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक तक फैला हुआ है। दोस्तों जो कोंकण RAILWAY है वो महाराष्ट्र का जो एक जगह है रोहा और कर्नाटक के मैंगलोर को एक दूसरे से जोड़ता है, तो राइट आंसर हो जाएगा रोहा मैंगलोर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ दी गई अवधि समष्टि में होने वाली मौतों की संख्या है। दोस्तों दी गई अवधि में जो मौतों की संख्या होती है उसे मृत्यु दर के नाम से जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, मृत्यु दर दी गई अवधि समष्टि में होने वाली मौतों की संख्या है। और दोस्तों किसी भी देश या समाज में मृत्यु दर का जो निर्धारण है अनेक कारकों द्वारा होता है, जैसे चिकित्सा सुविधाएं हो गई, स्वास्थ्य का सामान्य स्तर हो गया, जनसंख्या के स्वस्थ रहने की आदतें हो गई, और एक वर्ष में एक हज़ार जनसंख्या पर होने वाली मृत्यु को ही मृत्यु दर कहते हैं। तो राइट आंसर होगा मृत्यु दर। नेक्स्ट, आबादी की वृद्धि दर का तात्पर्य किससे है? तो दोस्तों जो जन्म और मृत्यु दरों के बीच का अंतर होता है यही आबादी की वृद्धि दर होती है। दोस्तों जब उच्च जन्म दर हो और निम्न मृत्यु दर की स्थिति हो तो ऐसे में जनसंख्या विस्फोट होने की अवस्था जो है कि या फिर जनसंख्या विस्फोट की संभावना बनी रहती है। जी हाँ दोस्तों, जब जन्म दर ज़्यादा हो और मृत्यु दर कम हो तो उस टाइम जनसंख्या विस्फोट की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि विश्व के जितने भी विकासशील देश हैं, डेवलपिंग कंट्रीज हैं, वहाँ पे ऐसी अवस्था आपको देखने को मिल सकती है। तो राइट आंसर होगा जन्म और मृत्यु दरों के बीच अंतर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राज्य में अनुसूचित जनजाति आबादी का संकेंद्रण सबसे अधिक है? तो दोस्तों वो जगह है मध्य प्रदेश। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश एक ऐसा जगह जहाँ पर जनजातीय आबादी सर्वाधिक है। और इसके बाद अगर बात की जाए तो वो आता है महाराष्ट्र, उड़ीसा। तो भारतीय राज्य में अनुसूचित जनजातीय आबादी का संकेंद्रण तो हो जाएगा पहला महाराष्ट्र, सॉरी मध्य प्रदेश। नेक्स्ट, जनगणना के संदर्भ में प्रयुक्त पद लिंग अनुपात का सही वर्णन निम्न में से कौन सा है? तो दोस्तों जब हम प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या की गणना करते हैं तो वही कहलाता है लिंग अनुपात। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट, भारत में सबसे घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो दोस्तों वो राज्य है बिहार। जी हाँ दोस्तों, 2011 की जो गणना हुई थी उसके अंतिम आंकड़ों के आधार पर इस संदर्भ में बिहार का स्थान है, जहां 1106 लोग प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। तो भारत में सबसे घनी आबादी वाला राज्य तो हो जाएगा बिहार, 1106। नेक्स्ट, 2011 के अंतिम जनगणना परिणाम के अनुसार भारत में जनघनत्व क्या है? तो दोस्तों ये जनघनत्व है तीन सौ बयासी प्रति वर्ग किलोमीटर, तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। जी हाँ दोस्तों, ये 2011 की अंतिम जनगणना के अनुसार भारत का जनघनत्व है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट, उस राज्य का नाम बताएं जिसमें जनघनत्व सबसे कम है। तो दोस्तों वो स्टेट है अरुणाचल प्रदेश। जी हाँ दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश का जो जनघनत्व है वो सबसे कम है, सबसे न्यूनतम है, जिसकी संख्या है सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो हमारा राइट आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। सबसे अधिक तो हो जाएगा बिहार, सबसे कम तो हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट, भारतीय जनसंख्या के इतिहास में इतिहास में किस कालावधि को आगे की ओर एक बड़ी छलांग कहा जाता है? तो दोस्तों वो ईयर था 1961 से लेकर के 1971 का। जी हाँ दोस्तों, भारतीय जनसंख्या के इतिहास में जो 1961 से इकहत्तर के दशक के समय है, इसमें सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई थी। जनसंख्या में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई थी, इसीलिए इस काल को आगे की ओर एक बड़ी छलांग कहा जाता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट, भारत की जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि दर किस दशक में दर्ज की गई थी? दोस्तों जो पिछला क्वेश्चन था कि किस अवधि को आगे की ओर बड़ी छलांग कहा जाता है, यानी कब सर्वाधिक वृद्धि हुई थी, और जन हमारा क्वेश्चन कि भारत की जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि किस दशक में की गई थी, तो दोस्तों वो जो हमारा काल था वो 1911 से 21 था, यानी कि 1911 से लेकर के 21 तक का जो समय है ये इसमें ऋणात्मक वृद्धि दर्ज की गई थी। इस दौरान minus zero point three one प्रतिशत की जो है कि गिरावट हुई थी। इसे हम महाविभाजक वर्ष के नाम से भी जानते हैं। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 1911 से 21। न्यूनतम स्त्री पुरुष अनुपात वाले भारतीय राज्य की पहचान करें। दोस्तों वो स्टेट है आपका हरियाणा। जी हाँ दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य में सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य हरियाणा है तथा केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे कम लिंगानुपात दमन और दीव का है। और अगर न्यूनतम स्त्री पुरुष अनुपात को पूछ रहा है तो इसका मतलब यही हुआ कि लिंगानुपात सबसे कम कहाँ है, न्यूनतम स्त्री पुरुष अनुपात वाला राज्य यानी कि न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य। मैंने आपको पिछले क्वेश्चन बताया कि लिंगानुपात क्या होता है, प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की जनसंख्या को ही हम लिंगानुपात कहते हैं। तो स्त्री पुरुष अनुपात पूछ रहा है तो वो हो जाएगा हरियाणा। नेक्स्ट, भारतीय आबादी का कितना प्रतिशत आधिकारिक रूप से गरीबी रेखा के नीचे है? भारतीय आबादी का कितना प्रतिशत आधिकारिक रूप से गरीबी रेखा के नीचे है? तो दोस्तों वो जनसंख्या है तीस प्रतिशत से कम। जी हाँ दोस्तों, भारत में अगर गरीबी तेंदुलकर समिति के अनुसार अगर बात करें तो उनके अनुसार 21.9 प्रतिशत है तथा रंगराजन समिति की अगर बात करें तो उन्होंने 19.5 प्रतिशत बताया है। हमारे ऑप्शन में 30 परसेंट से कम का ऑप्शन है तो हम इसी को लेकर के चलेंगे, तो हमारा राइट आंसर होगा 30 प्रतिशत से कम। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जोड़ा ट्विन सिटी नहीं है? दोस्तों हैदराबाद सिकंदराबाद ये ट्विन सिटी जाने जाते हैं। दुर्गापुर आसनसोल डेफिनेटली ये भी जाने जाते हैं। कोलकाता हावड़ा इसको भी हम ट्विन सिटी के नाम से जानते हैं। दोस्तों ये दिल्ली और नई दिल्ली ना होकर के ये पुरानी दिल्ली और नई दिल्ली के नाम से ट्विन सिटी है। तो हमारा इसमें गलत कौन सा होगा? तो वो होगा ऑप्शन डी, यानी कि पुरानी दिल्ली और नई Delhi twin city, sorry Delhi और नई दिल्ली ट्विन सिटी नहीं है, जबकि अगर यहाँ पे पुरानी लग जाए तो ये भी ट्विन सिटी में आएगा। नेक्स्ट, भारत में सबसे अधिक साक्षर संघ राज्य क्षेत्र कौन सा है? तो दोस्तों वो संघ राज्य क्षेत्र है लक्षद्वीप। जी हाँ दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार लक्षद्वीप का प्रथम स्थान है। इसकी जो साक्षरता दर है वो 91.8 परसेंट है, यानी कि इक्यानवे दशमलव आठ परसेंट। तो भारत में सबसे अधिक साक्षर संघ राज्य क्षेत्र तो हो जाएगा लक्षद्वीप। नेक्स्ट, भारत में जनसंख्या वृद्धि की दर अधिक है क्योंकि दोस्तों मृत्यु दर में कमी आई है किंतु जन्म दर अधिक बनी हुई है, इसीलिए भारत में जनसंख्या वृद्धि दर की जो दर है वो अधिक बनी हुई है। दोस्तों आपको मैंने पिछली बार क्वेश्चन बताया था कि इस केस में जब जनसंख्या ज़्यादा बढ़ती हो, मृत्यु कम हो, तो जनसंख्या विस्फोट की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। तो भारत में जनसंख्या वृद्धि की दर अधिक है क्योंकि मृत्यु दर में कमी आई है लेकिन जन्म दर अधिक बनी हुई है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें ताकि आने वाले नए नए वीडियोज़ के NOTIFICATIONS आपको मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।